नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली मेरे सामने है, आपकी रियल हथेली है और आप जो है पुरुष जातक हैं। सबसे पहले अगर देखें, आपका जो मणिबंध है उसमें मेरी नज़र पड़ रही है। शायद जो वीडियो देख रहे हैं आप लोगों की नज़र भी पड़ रही होगी। यहाँ पे ये पहली रेखा अगर देखेंगे अच्छी स्थिति में लौटती हुई दिखाई दे रही है। आगे की जो इसकी स्थिति है वो ठोस बन रही है और ये रेखा दर्शाती है आपके स्वास्थ्य को, आपके आरोग्य को और आपकी तंदुरुस्ती को। निश्चित रूप से जीवन में इस प्रकार की कोई चीज नहीं दिखाई दे रही है, ऐसा कोई रोग नहीं दिखाई दे रहा है जो जीवन को पूरी तरह से संकट में डाल दे या बहुत बड़ा ऐसा हो जो लाइलाज हो, जिसका इलाज ही नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है। तो इस मामले में चाहे स्वास्थ्य को लेके हो, चाहे आरोग्य को लेके हो या तंदुरुस्ती को लेके हो, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। दूसरी अगर हम बात देखें, आपकी दूसरी लकीर है, ये है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे ये यहाँ तक ठीक है, फिर बीच में ये बहुत ज़्यादा पतली हो गई है, फिर एकाएक यहाँ पे रुक के फिर यहाँ से शुरू हो गई है और इसमें भी एक रेखा इसको काट रही है। इसे अच्छा नहीं माना जाता है और यही आपके जीवन में सबसे बड़ी दिक्कतों को दे रही है। ठीक है ना। ये है आपका धन, आपका करियर और आपका सौभाग्य। और ये इस प्रकार से अगर होती है तो चाहे धन का मामला हो, चाहे करियर का मामला हो, इसमें अस्थायित्व नहीं आता है। जीवन में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहता है। कभी लगता है बहुत अच्छा चल रहा है, अब तो शानदार चलेगा, लेकिन एकाएक चीज़ें फिर लौट कर वहीं आती हैं। वही संघर्ष दिखाई देता है, वही जो है सब कुछ करते हुए भी अभाव की स्थिति दिखाई देती है, वही मानसिक तनाव, वही संघर्ष जीवन में फिर से लौट कर आता है जो चिंताओं को बढ़ाता है। अब इसके लिए आपको क्या करना है, दो चीजें करनी है।
क्या क्या करेंगे? एक तो एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, एक प्रकार का प्राणायाम है, एक प्रकार का मेडिटेशन है, एक प्रकार की पराभक्ति है, मानी ईश्वर की ऐसी भक्ति जो मन से की जाती है, जो योग से की जाती है, जो शरीर के पंच तत्वों फाइव एलिमेंट से की जाती है, जो शरीर में आठ चक्र मौजूद हैं उनको साध के की जाती है, जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं उनकी शक्तियों को लगा के की जाती है। ऐसी दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं आपको दे रहा हूं। अब किस टाइम तक करना है? आपको तीन महीने तक ये दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है। कितने समय तक करनी है? जितना आपका मन हो। आप इसको आधा घंटा भी कर सकते हैं, एक मिनट भी कर सकते हैं, पाँच मिनट भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर है। लेकिन दिन में दो वक्त करना है, एक सुबह नाश्ता करने के आधा या एक घंटा पहले और एक रात्रि को भोजन करने के आधा या एक घंटा पहले। दूसरा क्या करेंगे आप? महालक्ष्मी का उपाय करेंगे। ये रात्रि के समय का होता है। आप रात को 12 बजे से पहले किसी भी समय एक टाइम चुन के आपको महालक्ष्मी की पूजा करनी है, उपासना करनी है। महालक्ष्मी की उपासना मैं लिख के दे रहा हूं और जो ये दिव्य योग ध्यान क्रिया है ये ऑडियो के माध्यम से समझा के आपके व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूं। इन दोनों चीज़ों को अगर आप करेंगे तो निश्चित तौर पे ढाई वर्षों का समय होता है। धीरे धीरे करके ढाई वर्षों में ये शानदार स्थिति में उभरेगी और जो शनि में ये कटकटाव की स्थिति है इसका जो प्रभाव जीवन पर पड़ रहा है, चाहे धन के मामले में हो, चाहे करियर के मामले में हो, किसी भी मामले में हो, ये कुप्रभाव खत्म हो जाएगा और आपका जीवन अच्छी स्थिति में लौट आएगा। ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। वैसे भी आपका अंगूठा स्पष्ट बता रहा है कि इस साल तक तो आपका संघर्ष है, लेकिन अगले साल से शानदार समय आपके जीवन में लौट कर आ रहा है, जो अच्छी स्थितियों को बता रहा है। ठीक है ना। अब तीसरी रेखा अगर हम देखेंगे, ये रेखा बहुत शानदार है। इस रेखा के प्रबल होने पर यकीन मानिएगा ये तीसरी रेखा आपको जबरदस्त रूप में सफलता दिलाएगी। क्या सफलता दिलाएगी ये? आपको अपने स्वास्थ्य का, ऐश्वर्य का और धन का जो सुख है उसका आप भोग करेंगे। मानी अपने स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको प्राप्त होगा। दूसरी चीज, ये के तो है कलेक्टिव कर्माज को दिखाता है, मोक्ष को दिखाता है, आपके प्रारब्ध को दिखाता है।
ये केतु बता रहा है तीन लकीरें हैं, तीन जन्मों को दिखाता है, तीन लकीरें अच्छी आयु को दिखाता है, आयु का भी इसमें पता लगता है, ठीक है ना। इसमें आयु का गणना होती है सेवेंटी फाइव प्लस, ठीक है ना, ये गणना इसमें की जाती है। तो सेवेंटी फाइव प्लस से भी ऊपर जो है, पिचहत्तर से भी ऊपर जो है आपकी आयु है और तंदुरुस्त आयु है। उसमें भी आपका अगले साल से जो समय आ रहा है वो शानदार आ रहा है। फिर इसके होने से ढाई वर्षों के बाद का जो समय है वो भी और भी अस्थायित्व वाला आ रहा है, सम्मान और प्रतिष्ठा वाला आ रहा है, तो चीजें उभर रही हैं। दूसरा ये बता रहा है कि आपने पूर्व जन्म में, आपका जो पूर्व जन्म था उसमें बहुत बेहतरीन मानी पुण्य और उच्च कर्म किए हैं, और पुण्य और उच्च कर्म करने की वजह से आपको मनुष्य योनि प्राप्त हुई है। अब कर्म कब करता आदमी? जब वो मनुष्य योनि में हो। इसका मतलब आपका जो पूर्व जन्म था सीधा सीधा मनुष्य योनि का था, और उस योनि में आपने बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं, जिसके कारण आपका जो आदि पुरुष है, पितृ है, पितृलोक में बैठा आपका जो आदि पितृ है, उसने क्या सोचा कि मेरा वंश खत्म न हो, मेरे वंश की प्रतिष्ठा बनी रहे, मेरा वंश यहीं तक न रुके, तो आपके अच्छे कर्मों को देख करके उसने पुनः अपनी ही वंश में आपको मनुष्य योनि में डाल दिया। और आप क्या थे? पुरुष ही थे, लिंग भी नहीं बदला। लिंग न बदलने के कारण और सात पीढ़ियों से पहले ही आपका जन्म होने के कारण, ठीक है ना, आपका डीएनए भी नहीं बदला है, वंश भी वही है, लिंग भी वही है और डीएनए भी वही है, और सात पीढ़ियों से पहले जन्म ले लिया है आपने अपने ही वंश में। और उस प्रारब्ध के कारण धीरे धीरे आपको अच्छी विद्या की प्राप्ति हुई हो रही है नॉलेज के रूप में, अच्छे धन की प्राप्ति हो रही है आप, आपका जो पुरुषार्थ है उसके रूप में, और उसका लाभ प्राप्त हो रहा है जीवन काल के ढाई वर्षों के बाद, और उसका प्रभाव पड़ेगा अगले वर्ष से। तो ये आपकी हथेली में स्पष्ट चीजें दिखती हुई नजर आ रही हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, शानदार वर्टिकल रेखाएँ स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है, और ये रेखाएँ बड़ी गजब है, बड़ी सार्थक है, मानी अपने कार्य के प्रति जुझारूपन जबरदस्त रहने वाला है। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे भी नहीं। लेकिन शुक्र के पर्वत पर जाल बना हुआ है, शुक्र मतलब सुख, शुक्र मतलब ऐश्वर्य, शुक्र मतलब सुंदरता, शुक्र मतलब सौंदर्य, शुक्र मतलब कला, शुक्र मतलब सुखद जीवन। ये है शुक्र, लग्जरी, अल्ट्रा लग्जरी, सुंदरता, आकर्षण, सब कुछ शुक्र है। और इसमें अगर जाल बन जाए तो ये गलत परिणाम देता है। स्पष्ट बता रहा है कि वर्तमान समय में किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएँ भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा परिश्रम करते हैं, तो भी आपकी दृष्टि से देखें तो अभाव की स्थिति बनी हुई है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की वास्तविक अनुभूति होनी चाहिए थी उससे दूर खड़े हैं। ठीक है ना? तो क्या करना है? इसको कुछ नहीं करना है। जो मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, दिन में दो वक्त तीन महीने तक लगातार करना है। और केवल रात्रि के समय महालक्ष्मी की जो उपासना दे रहा हूं वो करने हैं। इससे आपके कार्यों में विस्तार होगा, फैलाव होगा, नाम और यश मिलेगा और अस्थायित्व आएगा। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे, आप ध्यान से देखिए, एक रेखा इस प्रकार से जा रही है, ठीक, और एक रेखा हल्की जा रही है, फिर इसमें एक त्रिभुज बनता हुआ दिख रहा है। ये जो दो रेखाएँ हैं, ये दो रेखाएँ स्पष्ट बता रही हैं कि आपको अपने जीवन काल में बड़ी सफलता मिलने वाली है, आपकी आयु बढ़ने वाली है, व्यापार आप कर रहे होंगे तो विशेष प्रकार की तरक्की मिलने वाली है, बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमाने वाले हैं, लेकिन बीच में टूटी हुई भी है। मानी अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ध्यान में रखिएगा, पेट से संबंधित रोग परेशान कर सकते हैं, इसकी भी संभावना है। यहाँ पे आपका जो है त्रिकोण बन रहा है। आगे ऐसी स्थिति आ रही है कि जीवन में धन को लेके बहुत ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ेगा, बल्कि धन को लेके आप संतुष्ट भाव में जिएंगे, ये स्पष्ट दिख रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, सूर्य में दो रेखाएँ हैं। ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में यश की प्राप्ति होती है, संतान सुख मिलता है और जीवन में विपुल संपत्ति की भी प्राप्ति होती है, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। दूसरा देखेंगे तो मंगल से लेके एक रेखा इसमें मिलती हुई एक त्रिकोण बना रही है और एक त्रिकोण बुध पे बन रहा है। बुध का त्रिकोण मतलब व्यापार में अनायास बहुत बड़ी वृद्धि होने वाली है। यहाँ पे त्रिकोण का मतलब सूर्य पे एक तो बड़ी गाड़ी और बड़ा घर, आपको अवश्य मिलेगा। अपने जीवन काल में अपने कमाई हुए पैसों से आप प्राप्त करेंगे। दूसरा, सूर्य के प्रबल और अच्छी स्थिति में आने पर ये बता रहा है आपको ऐसी नॉलेज मिलने वाली है, इतना बुद्धिमानी व्यक्तित्व आपका निखर कर आने वाला है कि कला के पारखी और सिद्धहस्त हो जाएँगे। ये निशान बता रहा है कि व्यक्ति अपने जीवन काल में धनाढ्य की स्थिति में आने वाला है, धनी होने वाला है बिजनेस के कारण। और संभव है, असंभव नहीं है, धनपतियों में उनकी सूची में अपना स्थान बनाएगा। चाहे व्यक्ति पैतृक रूप से कितना भी निर्धन हो, आर्थिक संपन्न ना भी हो, तो भी अपनी प्रतिभा के पल पर अच्छा खासा धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को कमाएगा। ये दिखाई दे रहा है। हो सकता है बाद में ऐसे योग भी बने कि विदेशों से भी आपके पास धन आ सकता है। स्पष्ट दिखाई दे रहा है और साहसिक कार्यों में वृद्धि होती हुई स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी ये चिन्ह जागृत नहीं हो रहे हैं। क्यों? यहाँ पे धीरे धीरे आप देखेंगे ये गड्ढा होता जा रहा है। और इस गड्ढे का मतलब क्या है? ये गड्ढा मतलब सूर्य पूरी तरह से जिस प्रकार से उसको ऊर्जा प्रोवाइड करना था नहीं करवा पा रहा है, जिसके कारण जितना प्रयास आप कर रहे हैं आप उन प्रयासों में सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर नहीं रही हैं, निखर के नहीं आ पा रही हैं। अगर हम देखें तो एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। और जब सूर्य इस प्रकार से हो तो यकीन मानिएगा, अगर आप व्यापार में हो तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाता है, जिसके लिए व्यक्ति ने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है, वो यश नहीं मिल पाता है। ऐसे में अगर व्यक्ति नौकरी कर रहा हो, वो ग्रोथ नहीं मिलती है उसको जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। क्यों होता है? देखिएगा, सूर्य कमजोर तब होने बैठ जाता है जब आपका रूटीन है बहुत लंबे समय से अनबैलेंस हो, वो प्रॉपर मैनेज ना हो, और वो अनबैलेंस होने के कारण आपके जो शारीरिक चक्र है ना, वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर मेल में नहीं होते हैं।
तो उसके कारण सूर्य कमज़ोर होता है और उसका प्रभाव हमारे जीवन के तमाम आयामों पे पड़ता है। चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की खुशहाली हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, चाहे इसकी ऊर्जा हो, ये चीज़ें बिखराव की स्थिति में आती हैं और इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ती है। हर समय आपके साथ नहीं रहती हैं। अब इन चीज़ों को मैनेज करने के लिए आपको क्या करना है? न तो आपको बहुत बड़ा हवन करना है, न बहुत बड़ा जाप करना है, न मंत्र करना है, न तंत्र करना है। आपको एक प्रकार की क्रिया होती है, वो है दिव्य सूर्य क्रिया। वो मैं ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ। आपको प्रॉपर तरीके से दिव्य सूर्य क्रिया करनी है। अगर वास्तव में आप दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं तो धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा साथ रहेंगी। और उसके बाद ये जो चिन्ह बन रहे हैं, इसका ज़बरदस्त लाभ आपको होगा। यहाँ पे अगर एक चीज़ देखें तो ये वाला हिस्सा ज़्यादा उभर गया है। गंभीर व्यक्तित्व तो देता है, लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंताएं देने लगता है या कोई ना कोई ऐसी वजहें बना लेता है जिसके कारण तनाव की स्थिति आने बैठ जाए। और फिर ज़्यादातर व्यक्ति सुबह उठने में आलस्य करने बैठ जाता है। ठीक है ना, इस प्रकार की चीज़ों को ये देता है। यहाँ पे अगर सूर्य शनि इस प्रकार से हो और कटकटाव की स्थिति में आ जाए तो आपके जो कार्य हैं उनमें विघ्न बाधाएं आने बैठ जाती हैं, अड़चने आने बैठ जाती हैं, कार्य में विलंब होने बैठ जाता है, उतार चढ़ाव जीवन में शुरू हो जाते हैं। तो दिव्य सूर्य क्रिया से सारी चीज़ें ठीक होंगी, ये एक्चुअल है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपकी ये वाली जो हिस्सा है ये इधर इन दोनों के बीच में जा रहा है और इसमें जो है देवगुरु बृहस्पति और शनि का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। जीवन काल में बहुत बड़ी महत्वाकांक्षाएं दिखाई दे रही हैं। सोच भी प्रॉपर तरीके से बहुत आगे बढ़ने की रहने रहेगी दिखाई दे रहा है। इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की दिख रही है और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप करने को तैयार रहेंगे, ये भी दिखाई दे रहा है।
एक रेखा यहाँ से बढ़कर इसमें आने को तैयार दिख रही है, देखिएगा, और ये पर्वत नीचे की तरफ झुक रहा है। परिवार, खासकर दाम्पत्य जीवन को लेकर थोड़ा सहजता रखें, ठीक है ना। इसका जो चरम सुख का भोग है उसके आगे बड़ी परिस्थितियां खड़ी हो सकती हैं, इस तरफ ध्यान दें। और यहाँ पे एक छोटा सा विष्णु का तिलक बन रहा है। इसका मतलब है कि जो आपके पंच तत्व हैं, पंचभूत जिनसे शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के आठों चक्र हैं, जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं, आराध्य देव हैं, वो भगवान विष्णु हैं, भगवान नारायण साक्षात हैं। जितनी समर्पणता रहेगी उतनी दिव्यता को और उतनी भव्यता को आप प्राप्त करेंगे। लेकिन ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके दिव्य, आपका समर्पण किस प्रकार का है, ठीक है ना। दूसरी बात कि आने वाले समय में आप जिस काम को भी करेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करने की क्षमता बढ़ेगी। ये चीज़ें यहाँ पे स्पष्ट दिखाई देती हुई नजर आ रही है। अगर हम आपकी मस्तिष्क की लकीर को देखें, आपके क्रिएटिव व्यक्तित्व को दिखा रही है कि व्यक्ति के अंदर क्रिएटिविटी है और कल्पना शक्ति जबरदस्त है और बौद्धिक स्तर भी शानदार रहेगा, इसका लाभ होगा। जीवन की रेखा थोड़ा जन्म स्थान से दूर बड़ी तरक्की दिखाई दे रही है, जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी तरक्की यहाँ पे कम दिख रही है, लेकिन कर्म ऐसे करेंगे कि अंत में मोक्ष की प्राप्ति साक्षात दिख रही है। इसका आपने उपाय करना है। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं, आपका शुक्र के बारे में हमने बात कर ली है। निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति बहुत अच्छा है, मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी मिलेगी, चाहे सड़क के किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, हर जगह सम्मान मिलेगा। लेकिन अभी कुछ समय तक परिवार को लेके हल्की फुल्की चिंताएं भी दिख रही है। शनि और ये देख लिया है हमने, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी। बुध अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा जो है यहाँ पे तिल दिखाई दे रहा है और यहाँ पे भी तिल दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। इन सबको ठीक करने के लिए अपने इष्ट देव की बराबर जो भगवान विष्णु है, प्रॉपर तरीके से उनकी पूजा करें, उनको पीले फूल अर्पित करें। हर बुधवार को आप गणेश जी को दूरबा चढ़ाएं। हरी घास होती है ना दूरबा, वो भगवान गणेश को जरूर चढ़ाएं, ठीक है ना। वक्रतुंड महाकाय कोटि सूर्यो क्षमा प्रभव निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकार्येषु सर्वदा।
दूर्वा चढ़ाते हुए ये मंत्र का ध्यान करें, बहुत सुंदर चीज़ें रहेंगी। हरी सब्जी है, हरे फल है और हरी दालों का ज़्यादा से सेवन करें। और एक चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम आता है, अगर परफ्यूम से कोई एलर्जी नहीं है तो चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम ले लीजिएगा और अपने बदन पे थोड़ा-थोड़ा हम नहाने के बाद हमेशा डालिएगा। यकीन मानिएगा चीज़ें बहुत बेहतरीन होंगी, बहुत सकारात्मक होंगी और इसका लाभ आपको मिलेगा। आपका चंद्रमा धीरे-धीरे अच्छी स्थिति में लौट रहा है, इसका फायदा बहुत जल्दी मिलने वाला है। एक तो मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत रहने वाले हैं, कॉन्फिडेंस लेवल एकाएक आपका बढ़ने वाला है, अच्छा रहेगा। और जीवन में पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहने की उम्मीद दिखाई दे रही है। धीरे-धीरे शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया होता हुआ दिख रहा है, क्रिएटिविटी बढ़ रही है, छल कपट से दूर रहेंगे और सकारात्मक सोच भी हावी रहेगी, ये दिखाई दे रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको जीवन में होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।